हेलो स्टूडेंट्स, आज फिर मैं आपके सामने एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हूं और मैं अभी आपके सामने जो टॉपिक ले रहा हूं वो है second order differential equation with variable coefficient. इसके अंदर मैंने आपको दो वीडियोस बनाए थे। फर्स्ट जो था वो होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन के ऊपर था, जिसमें मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस बताए थे homogeneous and reducible to homogeneous के बारे में। उसके बाद जो मेरा नेक्स्ट वीडियो था वो था एग्जैक्ट और reducible to exact differential equation, जो सेकंड ऑर्डर में मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट आज जो मैं टॉपिक लेने वाला हूं वो है Second Order Differential Equation, जहां पे हमें एक कॉफी एक जो Complementary Function अगर Known हो, है ना, इसका मेथड का नाम ही है यहाँ पे when a part of CF is known. अगर किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन सेकंड ऑर्डर का हमें एक पार्ट CF का जो पार्ट है वो Known है, तो हम सेकंड वाला पार्ट भी उसका निकाल के उसका सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। तो मैं आपको पूरा समझाता हूँ कैसे ये मेथड, इसका वर्किंग प्रोसीजर क्या है, then फिर अपन क्वेश्चंस लेते हैं। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे अगर आपके पास डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है d two y by d x square plus p d y by d x plus q y is equal to r, ये कोई डिफरेंशियल इक्वेशन है और यहाँ पे one plus p plus q is equal to zero हो रहा है, तो उसका जो Part of CF होता है, CF समझते हैं ना, Complementary Function है ना, तो उसका जो Part of CF होता है तो वो क्या होता है, वाई, ये यू ले लीजिए आप, so u is equal to e की पावर एक्स होता है। uh, अगर one minus p plus q zero होता है तो उसका जो Part of CF होता है वो होता है u is equal to e की पावर माइनस एक्स। और एक और होता है one plus p one p plus q x, p plus q x is equal to zero होता है, तो उसका जो Part of CF होता है वो होता है u is equal to x. इस टाइप की जो और भी बहुत सारी कंडीशंस है, पर मैं जो मेन क्वेश्चंस आते हैं वो इन तीन कंडीशन पे बनते हैं। और भी कंडीशन से यहाँ पे हम बात कर सकते हैं। कंडीशन ये है कि m square plus p m plus q is equal to zero होता है, तो उसका जो Part of CF होता है वो होता है u is equal to e की पावर एम एक्स। एम की जगह वन रखोगे तो ये बनेगा, माइनस वन रखोगे तो ये बनेगा, राइट। अब इसका जो सॉल्यूशन होता है, कंप्लीट सॉल्यूशन होता है, कंप्लीट सॉल्यूशन होता है इसका, वो होता है y is equal to u into v। तो आपके पास u तो पता पड़ गया, यहाँ पे कोई सा भी एक कंडीशन अगर सेटिस्फाई होगी तो उससे u हमें पता पड़ जाएगा, बट हमें v निकालना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से u की वैल्यू यहाँ रखेंगे and then dy by d x, d two y by d x square और d, आ, ये सब वैल्यू उठा के यहाँ सॉल्व यहाँ रखेंगे और सॉल्व करेंगे तो हमें एक इक्वेशन मिलेगी d two v by d x square plus p plus two by u d u by d x into d v by d x is equal to r by u. यहां से इस इक्वेशन से हमें किसकी वैल्यू मिल जाएगी, v की वैल्यू मिल जाएगी। U आपको यहां से मिल गया, v आपको यहां से मिल गया, आपको इस पूरी इक्वेशन का क्या मिल जाएगा, सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो ये इस मेथड का वर्किंग प्रोसीजर है, second order differential equation with variable coefficient, जिसमें एक part one when a part of CF is known, और ये कंडीशन है जिससे हम निकाल सकते हैं कि उसका जो Part of CF क्या हो। एक एग्जांपल लेता हूं मैं आपके सामने। एग्जांपल आपके पास है d square plus two d plus one into y is equal to zero. एक सिंपल सी बात, एक डिफरेंशियल इक्वेशन ली।
अगर मैं इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करूं तो आप जानोगे m is equal to यहाँ पे आएगा, आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा m plus one का whole square is equal to zero, then m की वैल्यू आएगी आपके पास माइनस वन माइनस वन, तो इसका जो CF आएगा वो आएगा c one plus c two x e की पावर माइनस एक्स। आप देख रहे हैं, तो अगर मैं इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करूं तो ये आएगा सी वन ई की power minus x c two x e की पावर माइनस एक्स। तो ये जो ई की पावर माइनस एक्स, ये इस CF का क्या है, एक पार्ट है। ई की पावर माइनस एक्स इस CF का क्या है, एक पार्ट है। तो आप देख रहे हैं ये ई की पावर माइनस एक्स का CF का पार्ट है, तो ये कंडीशन क्या होनी चाहिए, सेटिस्फाई होनी चाहिए। हम देख लेते हैं कंडीशन सेटिस्फाई है हो रही कि नहीं हो रही। अगर इस डिफरेंशियल इक्वेशन को मैं ऐसा भी तो लिख सकता हूं, two d y by d x plus y is equal to zero. बेटा इस इक्वेशन में p की वैल्यू हमारे पास कितनी है टू, q की वैल्यू कितनी है वन, और हम जानते हैं one plus sorry one minus p plus q, आप देखेंगे तो one minus two plus one zero हो रहा है, तो इसका Part of CF क्या होगा, u is equal to e की पावर माइनस एक्स, और आप देख भी रहे हो इसके Part of CF में e की पावर माइनस एक्स आ रहा है। सो ये कंसेप्ट है और वो कंसेप्ट आपको अप्लाई करना आना चाहिए। तो हमें कंडीशंस याद रखनी पड़ेगी। अब मैं आपके सामने इसके ऊपर दो से तीन क्वेश्चंस लेने वाला हूं जो, जो पूरा एक कंसेप्ट आपको समझ में आएगा। मैंने आपके सामने अभी बताया था कि Second Order Differential Equation में जो जहां पे one part of C F known हो और उस टाइप की इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं। सो देखिए एक क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे p is equal to minus का cot x, q is equal to minus का one minus cot x and r is equal to आपके सामने रहेगा e की पावर x sin x। आप देखेंगे तो यहाँ पे one plus p plus q zero हो रहा है। अगर मैं इसको और इसको ऐड करूँ, साथ में वन ऐड करूँ तो जीरो हो रहा है। तो Part of CF कितना होगा इसका, Part of CF होगा u is equal to e की power x and let solution of equation is, solution of equation is क्या होगा, y is equal to u into v। तो यहाँ पे आएगा y is equal to u, आपके पास पता पड़ गया e की पावर x into v। अब हम क्या करेंगे, इस v की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, put value of y dy by dx and d2y by dx square in equation number, मैं इसको वन ले लेता हूँ, वन और इसको आप टू ले लीजिए। तो हमारे पास जो इक्वेशन रिड्यूस होगी वो होगी d two v by d x square p plus two by u d u by d x into d v by d x is equal to r by u. So देखिए आप यहाँ पे d two v by d x square plus p की वैल्यू हमारे पास कितनी है, p हमारे पास है माइनस का cot x plus two और u की वैल्यू हमारे पास e की power x, then d by d x of e की power x is equal to r की वैल्यू कितनी है, e की power x sin x upon e की पावर x। ये टर्म से ये टर्म क्या हो गई, कैंसिल, और इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी d two v by d x square plus ये e की पावर x का डिफरेंशियल e की पावर x होगा, कैंसिल होगा, तो यहाँ से आएगा आपके पास two minus cot x into यहाँ पे आपके पास वैल्यू आएगी dv by d x is equal to, so ये वैल्यू आएगी आपके पास dv by d x is equal to, इसको कैंसिल करेंगे तो e की पावर x। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, let dv by d x is equal to z and d two v by d x square is equal to d z by d x। तो ये z में एक लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन मिलेगी, आप देखेंगे इसको सॉल्व करेंगे तो जैसे इसको सॉल्व रखेंगे यहाँ पे तो ये आएगा आपके पास d z by d x plus two minus cot x into z is equal to sine x। और ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है z में, तो इसका जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा वो कितना होगा, e की power two minus cot x into d x। Solve करेंगे तो ये आएगा टू एक्स और ये होता है लॉग साइन एक्स। जैसे हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी आपके पास, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये आएगा e की power two x minus log sine x, और सिंप्लीफाई करने पर आपके पास वैल्यू आएगी two x upon sine x। ये इसका हमारा क्या आएगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। अब जैसे इंटीग्रेटिंग फैक्टर आएगा अब इसका आंसर क्या आएगा, z dot I F is equal to I F dot Q dash, Q dash कौन सा होगा हमारे पास, सी होगा, है ना, डी एक्स प्लस का सी। सो वैल्यू देखिए आप, z डॉट I F कितना है, e की power two x sine x is equal to e की power two x sine x, और क्यू डैश की वैल्यू किसके बराबर हमारे पास, sine x d x plus का c one. Sine x sine x cancel and then इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, d z by d x is equal, sorry z is equal to z into e की power two x upon sine x is equal to e की पावर टू एक्स का इंटीग्रेशन होता है e की power two x upon two c one. Then इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो z की वैल्यू आएगी आपके पास साइन एक्स अपॉन ई की पावर टू एक्स ई की power two x plus c one. हमने z को यहाँ पे क्या लिया था, dv by D x लिया था, तो इस z की जगह वापस हमें पुट करनी पड़ेगी dv by d x and then इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी साइन एक्स अपॉन टू, और ये अंदर की तरफ जाएगा तो ये आएगा सी वन ई की power minus two x sine x plus, बाद में इंटीग्रेशन करेंगे इसको मल्टी जो क्रॉस ले लीजिए, so d v is equal to ये आएगा आपके पास sine x upon two plus c one e की power minus two x sine x. मैं इसका इंटीग्रेशन करूंगा यहाँ पे डी एक्स के रेस्पेक्ट में प्लस का सी टू, और इसका इंटीग्रेशन होगा v, और साइन का इंटीग्रेशन होता है आपके पास माइनस का cos x upon two plus c one, इसका इंटीग्रेशन होगा e की power minus two x upon five minus two sine x minus cos x plus का सी टू। ये हमारे पास किसकी वैल्यू आई आपकी, v की वैल्यू आई, और ये v की वैल्यू उठाकर आप पुट करेंगे हम इक्वेशन नंबर टू में, तो हमारा जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा y is equal to by equation number two. So final answer आएगा e की पावर x इंटू माइनस का cos x upon two C one e की power minus two x upon five minus two sine x minus cos x plus का सी टू। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट एक और मेथड, एक और क्वेश्चन मैं आपके सामने इस टॉपिक पे लेने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे मैं दो क्वेश्चन और लेने वाला हूँ आपके सामने, Second Order Differential Equation जहाँ पे part of C, one part of C F is known. तो देखिए दो क्वेश्चन और एंड then ये टॉपिक को हम यहाँ पे खत्म करेंगे। सो देखिए कैसे करेंगे इसको। ये क्वेश्चन हमें दे रखा है। सबसे पहले तो यहाँ पे d two y by d x square, x square से आप डिवाइड करेंगे तो ये आएगा two one plus x upon x d y by d x plus two one upon x x square y is equal to x. आप देख रहे हैं यहाँ पे p की जो वैल्यू है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, p की जो वैल्यू है वो आ रही है minus two one plus x upon x, q की वैल्यू आपके पास two one plus x upon x square and r की जो वैल्यू वो x आ रही है। आप देख रहे हैं यहाँ पे p plus क्यू एक्स क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है, और p plus q x zero होता है then part of C F कितना होगा इसका, पार्ट ऑफ CF होगा इसका u is equal to x। Then complete solution of equation, let complete solution of equation is equal to क्या होगा, y is equal to u into v and then that is y is equal to x into v। ये इसका कंप्लीट सॉल्यूशन होगा। जैसे हम यहाँ से y dy by dx और d2y by dx square की वैल्यू उठा के पुट करेंगे तो मैं सीधा लिख रहा हूँ आपकी जो इक्वेशन बनेगी वो बनेगी d2v by dx square p plus two by u d u by d x into d v by d x is equal to r by u। और यहाँ हम रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास d two v by d x square, p की वैल्यू हमारे पास देखिए कितनी आ रही है, minus two one plus x upon x plus two by x d x upon d x into d v by d x, और यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी है हमारे पास, आर की वैल्यू हमारे पास x है डिवाइडेड बाय x। इसको जब सॉल्व करेंगे आप तो d two v by d x square, और यहाँ पे आप देखेंगे माइनस टू बाई एक्स से टू बाई एक्स क्या हो रहा है कैंसिल, तो यहाँ से आपके पास जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी आपको minus two d v by d x is equal to one. आप देख रहे हैं ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन बन रही है with constant coefficient minus two d into y is equal to one, और इसका जो CF होएगा यहाँ पे मैं सॉल्व करूँगा तो m square minus two m is equal to zero. तो आप देख रहे हैं इसका जो CF होगा वो कितना होगा, m की वैल्यू जीरो और वन आ रही है, आप देखेंगे जीरो और टू आ रही है सॉरी, तो इसका CF होगा सी वन ई की power zero x plus c two e की पावर टू एक्स। और हम बात करें इसके पी आई की तो पी आई में ये पूरा नीचे जाएगा, then y is equal to one को हम लिखते हैं ई की power zero x upon d square minus two d, तो जीरो रखने पर नीचे जीरो हो रहा तो हम ऊपर एक्स का मल्टीप्लिकेशन करेंगे एंड डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये आएगा टू डी माइनस टू, तो आपकी वैल्यू आएगी माइनस का x by two. Then final answer होगा हमारे पास V is equal to C A plus P I, तो हमारे पास आंसर आएगा C one plus C two x minus x by two. ये हमारे पास किसकी वैल्यू आई, v की वैल्यू आई। आप देखेंगे ये v की वैल्यू आई, ये v की वैल्यू उठा कहाँ रखेंगे हम यहाँ पे, तो हमारा जो कंप्लीट सॉल्यूशन आएगा वो आएगा x is equal to C one plus C two x minus x by two. एक और क्वेश्चन देखिए आप यहाँ पे, इस क्वेश्चन के अंदर आप देखेंगे तो p आ, इस एक्स स्क्वायर को डिवाइड करेंगे तो d two y by d x square minus x square plus two x upon x square d y by d x plus x by two upon x square y and ये आएगा आपके पास x ई की पावर x, जिसे हम एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। आप देख रहे हैं यहाँ p की वैल्यू इस एक्स स्क्वायर x को कॉमन निकाल कैंसिल करेंगे तो आपके पास p की वैल्यू आएगी x by two upon x, q की वैल्यू आएगी आपके पास x by two upon x square and q r r की जो वैल्यू आएगी वो आएगी आपके पास x ई की पावर x। आप देख रहे हैं इस क्वेश्चन में भी p plus क्यू एक्स कितना हो रहा है zero, then we know that part of C F कितना होगा इसका u is equal to x। Let complete solution is क्या होगा, complete solution of equation is y is equal to u into v, that is y is equal to x into v। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे v की वैल्यू निकालेंगे। सो, v की वैल्यू के लिए हमारे पास जो इक्वेशन आती है, जैसे हम y dy by d x और d two y by d x square की वैल्यू रखेंगे तो ये आएगा आप d y by d d y d y by d x और d two y by d x square की वैल्यू यहाँ रखेंगे तो आपके पास ये इक्वेशन आएगी two by u d u by d x into d v by d x is equal to r by u. So आप देखेंगे वैल्यू रखेंगे तो ये आएगा आपके पास d two v by d x square. P की वैल्यू आप देखेंगे तो p हमारे पास कितना है, ये रह गया, इसको रखेंगे आप तो minus x plus two upon x plus two by x d x upon x into d v by d x is equal to r. आप देख रहे हैं आर कितना है, x ई की power x upon u x. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा d two v by d x square, या minus two by x x cancel, आपके पास वैल्यू बनेगी ये d v by d x into e की पावर एक्स। ये हमारी एक differential equation with constant coefficient है। सो इसको सॉल्व करेंगे हम तो हमारे पास वैल्यू आएगी d square minus d into v is equal to e की पावर एक्स। और यहाँ पे भी आप ध्यान रखना है मैंने y लिखा है, सो दिस इज v है, so d square minus two d into v है। ओके, वहाँ पे भी d square minus d into v आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा m square minus m is equal to zero, तो m की वैल्यू आपके पास जीरो और वन आएगी। तो इसका जो CF आएगा वो आएगा सी वन ई की power zero x plus c two e की पावर एक्स। Then हम इसका पी आई निकालेंगे तो v is equal to d square minus d, और जैसे हम d की जगह वन पुट करेंगे तो ये क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। जीरो हो रहा है मतलब ऊपर x का मल्टीप्लिकेशन, नीचे क्या होगा डिफरेंशिएशन, जहां पे d वापस वन रखेंगे तो इसका सॉल्यूशन आएगा x ई की power x upon one. Then final answer आएगा आपके पास c A plus P I. So v is equal to C F आएगा c one plus c two e की पावर x into x e की power x. This is P I, ये हमारा पूरा v की वैल्यू है। ये v की वैल्यू कहाँ रखेंगे हम, इक्वेशन नंबर वन में रखेंगे, तो फाइनल सॉल्यूशन आएगा y is equal to x c one plus c two e की पावर x into x e की power x। This is the answer. So students, मैंने आपके सामने यहाँ पे टॉपिक लिया था second order differential equation with variable coefficient, जिसमें one part of C F is known, और यहाँ पे मैंने आपको तीन क्वेश्चंस कराए। यहाँ पे कंडीशन होती है one plus P plus Q अगर जीरो है तो उसका Part of CF क्या होता है, u is equal to e की पावर एक्स, और one minus P plus Q अगर जीरो होता है तो Part of CF होता है u is equal to e की पावर माइनस एक्स, और p plus क्यू एक्स अगर जीरो होता है तो Part of CF होता है u is equal to x। फिर हम u की वैल्यू निकालते हैं, इसका कंप्लीट सोल्यूशन होता है y is equal to u into v। हमें v की वैल्यू निकालने के लिए इक्वेशन यूज करनी पड़ेगी d two v by d x square plus two plus p plus two by u d u by d d u by d x into d y by d x is equal to r by u। यहाँ से हम v की वैल्यू निकालेंगे और ये v की वैल्यू उठा के हम कहाँ रखेंगे, यहाँ रखते हैं, तो u और v दोनों की वैल्यू यहाँ रखते हैं तो हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन आता है। सो, ये मैंने आपके सामने तीन क्वेश्चंस लिए। स्टूडेंट्स मेरी वीडियोस को वॉच करते रहिए और अगर आपको सही लगता है कि वीडियोस बहुत अच्छे हैं और आपको बेनिफिट कर रहे हैं तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स को और अपने जो भी कलीग हैं उनको शेयर करना ना भूलें। और बहुत मेहनत कर रहा हूँ मैं, आप मुझे वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लग रही है और वो मेहनत लेके मैं आपके सामने आ रहा हूँ, और प्लीज़ थोड़ा सा शेयर करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए मेरे चैनल को, सो that कि मैं आगे इसको ढंग से नए अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आपके सामने आऊँ। Thank you for watching my videos, thank you so much.